WELCOME student, subscribe कीजिए medical guide यूट्यूब channel और पाइए medical related latest update. So finally GNM वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, फाइनली GNM वाले जिस बात का इंतज़ार कर रहे थे, काफ़ी सारे स्टूडेंट काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे कि सर फाइनली counselling है वो कब शुरू होगी। तो यहाँ पर GNM की तरफ से यहाँ पर आपकी जो counselling है वो स्टार्ट कर दी गई है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, बहुत बड़ी अपडेट आपके सामने निकल कर आ रही है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को पता भी होगा। सो फाइनली आपकी जो प्रथम राउंड counselling है उसकी प्रोसेस है यहाँ पर शुरू हो चुकी है। तो counselling करवाने से पहले कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है, किस प्रकार से क्या प्रोसेस रहने वाली है, पूरा video देखिए। video में आपको counselling के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी यहाँ पर मिलने वाली है। तो स्टूडेंट, इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, हम ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट चेक करते हैं तो उन्हें पता नहीं होता कि counselling शुरू हुई है या नहीं हुई। सो स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए, अगर ऑफिशियल वेबसाइट पर देखें तो यहाँ पर देखिए कोई भी अपडेट है यहाँ पर हमें फ़िलहाल दिखाई नहीं दे रही है। लास्ट नोटिस है वो मेरिट लिस्ट पर यहाँ पर डला हुआ है। इसके बाद में कोई भी नोटिस है GNM की तरफ से यहाँ पर नहीं आया। लेकिन यहाँ पर फाइनली आपकी जो counselling है वो शुरू हो चुकी है। इन लोगों ने यहाँ पर नोटिस अभी नहीं डाला है। सो स्टूडेंट, यहाँ पर first round counselling है वो शुरू हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बहुत सारे बातें आपके दिमाग में आ रही होगी कि सर आप फाइनली जो counselling है वो कैसे करवाएँ, किस प्रकार से क्या प्रोसेस रहने वाले, दूसरी यहाँ पर हमारी फ़ीस कितनी लगने वाली है, तीसरे हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और चौथा यहाँ पर कौन-कौन सी कॉलेज है वो आपको फिलअप करनी है। तो इन तमाम बातों की जानकारी हम इस video में लेने वाले हैं। तो सबसे पहले आपके जो आपकी जो counselling की प्रोसेस है वो ई मित्र के माध्यम से आप कर सकते हो। आपके S S O I D या फिर ईमेल भी आपके पास आ गया होगा। यदि ईमेल नहीं है तो आप जो ई मित्र के द्वारा आप जो counselling करवा सकते हैं अपनी S S O I D पर। यहाँ पर counselling का नोटिस है वो आप जो है आ चुका है स्टूडेंट। यहाँ पर देखिए कोई अपडेट नहीं है, लेकिन S S O I D पर जो आपका counselling का नोटिस है वो आ चुका है। सिंपली आप ई मित्र पर जाके आप अपनी counselling है वो करवा सकते हैं। सो गाइज, counselling के बारे में मैंने आपको बता दिया है, आप ई मित्र पर जाकर S S O I D से counselling करवा सकते हैं, वहाँ पर नोटिफिकेशन आ चुका है। अब यहाँ पर यह तो ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या क्या लेकर जाना आपको counselling में, किन किन बातों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ये यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी रह जाता है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन इन लोगों के द्वारा जारी नहीं किया जाए जिनमें कुछ गाइडलाइन दी हुई हो, लेकिन मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपकी इस बार जो है counselling फ़ीस रहने वाली है आपकी यहाँ पर पाँच सौ रुपये आपकी जो counselling फ़ीस है वो यहाँ पर लगने वाली है स्टूडेंट। जी हाँ बिल्कुल, पहले जैसा कि आपको पता है कि पहले दस हज़ार रुपये आपके counselling फ़ीस लगती थी, कुछ बच्चों की इन्होंने तो रिफंड भी नहीं की, तो इससे अच्छा आपके लिए बेनिफिट है कि पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है और ये रिफंड नहीं होगी क्योंकि पाँच सौ रुपये क्या रिफंड होगा इनका।
पाँच सौ रुपये की आपकी जो है फ़ीस लगने वाली है, वो रिफंड यहाँ पर नहीं होने वाली है स्टूडेंट। सो ये तो रही फ़ीस की बात, पाँच सौ रुपये वैसे आप है जो यदि आप counselling करवाने जा रहे हो तो छः सौ रुपये यहाँ पर आपको लेकर जाना है, ताकि आप पाँच सौ रुपये आपके counselling के यदि लगे तो चालान फ़ीस वगैरह मित्र वगैरह वो यहाँ पर पूरा सेटल हो जाए। तो यहाँ पर छः सौ रुपये आपको counselling के लिए यहाँ पर लेकर जानी है। अब क्या क्या प्रोसेस रहने वाली है, तो सबसे पहले यहाँ पर मेन चीज़ आती है कि डॉक्यूमेंट्स, कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें लेकर जाने counselling करवाते समय। सो स्टूडेंट फ़िलहाल तो आपको कोई डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं है counselling करवाते समय, कोई भी डॉक्यूमेंट्स की आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट जब आपने फॉर्म फिलअप किया था तभी आपने पूरे उपलब्ध करवा दिए थे। लेकिन मेन बात ये है कि आपको आपके जो S S O I D है वो यहाँ पर आपको याद रहनी चाहिए, जिससे आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था। वहाँ से ही ये एप्लीके S S O I D के द्वारा ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया जाएगा। S S O I D plus password, जहाँ पर आपने किस ईमेल, आपको ने कौन सी ईमेल दी थी और किस प्रकार से आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया था जब आपने ईमेल यहाँ पर ईमेल लगाई थी एप्लीकेशन फॉर्म में, और आपकी S S O I D किस ईमेल से, वो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि वहाँ से आपका फॉर्म है वो इनपुट किया जाएगा। अगर आपको ध्यान में नहीं है तो जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था तो उन नंबर पर आपके पास मैसेज आ गया होगा या फिर ईमेल आ गई होगी। अब मेन बात यह है कि ये देखिए, सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर लेकर जाने नहीं हैं। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, फिर भी आप लेकर जाना चाहो तो लेकर जा सकते हो स्टूडेंट। मेन मेन डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता देता हूँ। आपके जैसे टेंथ की मार्कशीट ओरिजिनल, ट्वेल्थ की मार्कशीट ओरिजिनल, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, यहाँ पर मूल निवास सर्टिफिकेट, और यहाँ पर आपकी दो तीन फ़ोटो और आधार कार्ड ये लेकर जा सकते हो। वैसे इनकी कोई ज़रूरी यहाँ पर रहने वाली नहीं है। तो इनकी ज़रूरत है जब आपका कॉलेज में सिलेक्शन हो जाएगा, तब आप जब ये वहाँ पर रिपोर्टिंग करवाओगे तब इन डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर ज़रूरत रहने वाली है। सो स्टूडेंट, इस पर तो मैं आपको डेडिकेटेड video बना दूंगा, उपलब्ध करवा दूंगा। सो स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, counselling शुरू हो चुकी है, जिनको भरवाना है वो कर सकते, अब जो कॉलेज फिलअप करवा सकते हो। अब देखिए कॉलेज कैसे फिलअप करना है इसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। सो स्टूडेंट, जैसे आप S S O I D के द्वारा आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस कॉलेज सिलेक्शन में यहाँ पर आपके सामने ओपन होगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए किस प्रकार से कॉलेज चुननी है, ये यहाँ पर मैं बताने जा रहा हूँ। सो स्टूडेंट, सबसे पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स के यहाँ पर काफ़ी सारे डाउट रहते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करते हैं कि सर इसका रिप्लाई करो, ये बताओ।
और काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे ईमेल भी करते हैं। सो स्टूडेंट यहाँ पर आपका काफ़ी सारे स्टूडेंट मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ और यहाँ पर सभी के जवाब मैं video के माध्यम से देना चाहता हूँ। फिर भी कोई मुझे पर्सनली यहाँ पर कॉन्टैक्ट करना चाहता है तो नीचे लिंक सोशल मीडिया के आप जाकर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो स्टूडेंट सबसे पहले किस प्रकार से करना है, यहाँ पर देखिए डिस्ट्रिक्ट दे रखा है। सबसे पहले आप किस डिस्ट्रिक्ट से वो चूज करना है। जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट, मैं एग्जांपल जैसे काफ़ी सारे स्टूडेंट जयपुर से हैं, एग्जाम्पल लेकर मैं मान रहा हूँ जयपुर आपको सेलेक्ट करवाना है। फिर कॉलेज टाइप यहाँ पर देखिए जिन स्टूडेंट्स को खाली गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लेना है, प्राइवेट में नहीं लेना, तो स्टूडेंट केवल और केवल गवर्नमेंट कॉलेज ही सिलेक्शन यहाँ पर करना है, बाकी नहीं करना है, केवल गवर्नमेंट कॉलेज। अब कॉलेज यहाँ पर पूरी आ जाएंगी जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज है, जैसा आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया, यहाँ पर जयपुर, यहाँ पर गवर्नमेंट, यहाँ पर कॉलेज, जितने भी जयपुर के कॉलेज है यहाँ पर आ जाएंगे। और यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है, जितने भी कॉलेज है वो आपको फिलअप कर देने है यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए। और यहाँ पर आप एडिट भी कर सकते हो बाद में कि कौन-कौन सी एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पर किस प्रकार से है, आप चेंज भी कर सकते हो जब तक एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिलअप किए जा रहे हैं स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट इस प्रकार से आप है एप्लीकेशन जो आपकी counselling है वो फिलअप कर सकते हो। और इसके counselling के पश्चात ही आपके जो अलॉटमेंट ले, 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 लेटर है वो यहाँ पर जारी होंगे। तो सबसे पहले देखिए कब तक counselling चलने वाली है, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का दवा देखिए इसका कोई अभी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। देखिए counselling आपकी शुरू हो चुकी है लेकिन इसका अभी नोटिस इन लोगों ने जारी नहीं किया। जैसे नोटिस आएगा सबसे पहले आपको सूचना मिल जाएगी। सो स्टूडेंट जिन्होंने भी इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए और फॉलो कीजिए, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो तुरंत video नहीं बन पाता है, तो मैं वहाँ पर अपडेट मैं यहाँ पर देता रहूँगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझसे पर्सनली कांटेक्ट भी करना चाहते हैं, काफ़ी सारी अपडेट लेना चाहते हैं, तो वहाँ पर जाइए और फॉलो कीजिए, क्योंकि अभी न्यू है स्टूडेंट्स। सो ये है अपडेट पूरी जानकारी, और GNM के बारे में कोई भी अपडेट आएगी सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको कट ऑफ के बारे में बताने वाला हूँ अगले video में कितनी कट ऑफ जाएगी अलॉटमेंट लेटर से पहले। सो स्टूडेंट आपके मन में कोई भी डाउट है तो वहाँ पर आप जाकर इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर फॉलो कीजिए। सो स्टूडेंट फिलहाल इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, वंदे मातरम।